तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुछ ऐसे किचन cleaning tips जो आपके किचन के कामों को लेके, आपकी किचन की सफाइयों को लेके आपकी बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं। ये cleaning tips ऐसी cleaning tips हैं दोस्तों जो आपने अभी तक नहीं देखे होंगे, ना ही सुने होंगे। तो ज़्यादा टाइम न लगाते हुए शुरू करते हैं दोस्तों आज की cleaning tips को। तो मेरी पहली टिप है दोस्तों माइक्रोवेव को लेकर। अक्सर जब हम माइक्रोवेव में खाना गर्म करते हैं तो उसके जो पार्टिकल हैं पूरे माइक्रोवेव में चिपक जाते हैं। सब आप इसे चुटकियों में साफ़ कर सकते हैं। आपको लेना है एक बाउल, उसमें आपको डालना है कम से कम हाफ कप के करीबन विनेगर और हाफ कप के करीबन ही आपको यहाँ पे पानी लेना है। आप मेज़रमेंट करके हिसाब से ले सकते हैं। लेमन है तो बहुत अच्छी बात है, बस इसको माइक्रोवेव में रखिए और कम से कम वन से टू मिनट्स आपको इसको चलाना है कि जो भी हमने ये पानी डाला था, सोल्यूशन डाला था, वो पूरी उसकी भाप आपके माइक्रोवेव में आ जाए अच्छे से। बस उसके बाद आपको ये बाउल बाहर निकाल लेना है और इससे आप किसी और चीज़ की क्लीनिंग भी कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद आपको लेना है हल्का सा गीला कपड़ा और जब आप गीला कपड़ा लेंगे उसे पूरे माइक्रोवेव में आप लगा लीजिए। उससे क्या होगा, जितनी भी इसकी जो गंदगी थी, वो जो पार्टिकल थे खाने के, वो जो चिपक जाते हैं वो काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो जाते हैं और ये आसानी से जितने भी इसके खाने के पार्टिकल हैं वो बिल्कुल आसानी से साफ़ हो जाएंगे और बिना किसी मेहनत के आपका माइक्रोवेव है वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा और नया चमक उठेगा। बस ये आपने अंदर से क्लीन करा और जो ये आपकी प्लेट है ये भी काफ़ी ज़्यादा गंदगी हो रही है तो इसमें भी हम जो सोल्यूशन हमने पानी का रखा था बस उसको आपको इसके ऊपर डालना है और हल्के से किसी गीले कपड़े से साफ़ कर लीजिए। तो देखेंगे बिना वॉश करे आपकी प्लेट भी माइक्रोवेव की अच्छे से साफ़ हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी। उसके बाद जो बाहर का पार्ट है दोस्तों उसको क्लीन करने के लिए हमने बस यही पानी यहाँ पे यूज़ करा है। आप थोड़ा सा डिश जेल या डिटर्जेंट पाउडर डाल दीजिए। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद किसी भी स्पॉन्ज या किसी भी कपड़े से आप अपने माइक्रोवेव को बाहर से क्लीन कर सकते हैं और ये आसानी से क्लीन हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा। तो I hope दोस्तों ये वाली टिप्स आपको ज़रूर मेरी पसंद आई होगी माइक्रोवेव को क्लीन करने की। मेरी नेक्स्ट टिप है दोस्तों, अक्सर हमारे घर में कुछ कांच के बाउल या प्लास्टिक के ऐसे बाउल होते हैं जिसमें खाने के पार्टिकल की स्मेल आती है या फिर जो उसमें येलोपन आ जाता है खाने का, हल्दी के दाग आ जाते हैं, तो इसको कैसे आप क्लीन करें। बस आपको लेना है थोड़ा सा जिस भी बाउल में आपके खाने के दाग हैं, थोड़ा सा बेकिंग सोडा, उसके बाद कम से कम थोड़ा सा आप ले लीजिए दो से तीन चम्मच विनेगर। उसके बाद जो भी ये लिक्विड डिश जेल है आपके पास तो वो ले लीजिए, अदरवाइज़ आप डिश बार भी ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को उसमें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद इसे थोड़ी देर आप छोड़ दीजिए, दस से पंद्रह मिनट। दस से पंद्रह मिनट छोड़ने के बाद आप किसी भी स्क्रबर की हेल्प से इसको क्लीन कर लीजिए। जिस भी बर्तन में आपके दाग हैं, येलोपन है, तो वो देखेंगे कि आप आसानी से चले जाएगा। इससे क्या होगा कि जो खाने में स्मेल रह जाती है, मोस्टली जो प्लास्टिक के बर्तन होते हैं, इससे क्या होगा कि इससे खाने की स्मेल भी चल जाएगी। क्योंकि होता है ना कि हम उसमें मीठा वगैरह रख लेते हैं तो उस मीठे में भी वो तीखे पेन की स्मेल आती है। बस उसके बाद आप इसे नॉर्मली पानी से वॉश कर लीजिए तो देखेंगे इसके येलोपन का दाग भी चला जाएगा, इसमें जो स्मेल आ रही है वो भी बिल्कुल दूर भाग जाएगी। साथ ही साथ इसे आप थोड़ी देर धूप में भी रखेंगे, कम से तीन से चार घंटा, तो भी इसका येलोपन सारा हट जाता है, इसकी स्मेल भी सारी दूर हो जाती है।
मेरी नेक्स्ट टिप है, सर्दियों का मौसम है और सर्दियों के मौसम में ज़्यादातर हम स्टील की बॉटल में या हॉट वाटर बॉटल में बच्चों का दूध बना के रख लेते हैं या चाय इसमें भर के रख लेते हैं। इससे क्या होता है, इसमें बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगती है। उसके बाद हम पानी अगर इसमें रखें तो पानी में बहुत ही तीखी स्मेल आती है। तो इस स्मेल को भगाने के लिए आपको करना क्या है, अपनी वाटर बॉटल क्लीन करने के लिए आपको थोड़ा सा लेना है कोलगेट। कोलगेट को आपको इसमें डालना है, थोड़ा सा आप हॉट वाटर ले लीजिए, ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। उसके बाद किसी भी ब्रश की हेल्प से आप इसे अंदर से क्लीन कर लीजिए और ब्रश लगाने के बाद जब एक बार आप ब्रश से क्लीन कर लें, पानी बिल्कुल मत फेंकिए। उसके बाद आप इसका कैप लगा लें। कैप लगाने के बाद आपको अच्छे से शेक करना है। इससे क्या होगा कि जो कोलगेट है वो पूरी तरीके से आपकी बॉटल में अच्छे से अप्लाई हो जाएगा। जब वो अच्छे से अप्लाई हो जाएगा तो वो शेक करने में सारी जगह से जितना भी इसका स्मेल आ रही है वो सारी दूर हो जाएगी और आपकी जो बॉटल है वो अंदर से क्लीन हो जाएगी, जितनी भी इसमें महक थी वो सारी दूर भाग जाएगी। उसके बाद थोड़ा सा डिश जेल लेके, डिश बार लेके आप इसे आसानी से क्लीन कर सकते हो। तो इसमें जो चाय के स्पॉट्स हैं वो भी दूर हो जाएँगे, स्मेल भी दूर हो जाएगी, दूध की स्मेल भी दूर हो जाएगी। तो उसके बाद आप इसे नॉर्मल पानी के लिए यूज़ करना चाहें, चाहे दोबारा चाय के लिए यूज़ करना चाहिए। ये टिप्स काफ़ी यूज़फुल है दोस्तों। मेरी नेक्स्ट टिप है दोस्तों, अक्सर हमारे प्रेशर कुकर में इस तरीके के दाग आ जाते हैं, चाहे इसमें हम आलू बॉईल करें या पानी बॉईल करें तो ये दाग बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, ये येलो स्टेन्स के दाग आ जाते हैं। तो इन येलो स्टेन्स के दाग को आप किस तरीके से अपने प्रेशर कुकर से भगाएं, तो बस आपको लेना है एक से दो गिलास के करीबन पानी प्रेशर कुकर में। थोड़ा सा आप यहाँ पे डिटर्जेंट डाल दीजिए, डिटर्जेंट आप नहीं डालना चाहती तो थोड़ा डिश जेल डाल दीजिए। डिटर्जेंट डालने के बाद एक चम्मच के करीबन आपको यहाँ पे लेना है खाने का सोडा, यहाँ पे आधा नींबू ले लीजिए। बस इन तीनों चीज़ों को आपको लेना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको कम से कम इसमें तीन से चार बॉईल देना है और बस फ्लेम का ध्यान रखिएगा, फ्लेम एकदम तेज मत करिएगा कि पूरा गैस गंदा हो जाए। तो मीडियम फ्लेम में कम से कम आप इससे फोर से फाइव बॉईल दीजिएगा। इससे क्या होगा कि जिसमें चारों ओर कोने में येलो स्टेन्स अगर प्रेशर कुकर के हैं वो सारे हट जाएंगे और बिना मेहनत के ये साफ़ हो जाएगा। तो देखिए प्रेशर कुकर अपने आप ही आधे से ज़्यादा साफ़ हो चुका है। बस एक स्क्रबर के हेल्प से, ये वायर वाला स्क्रबर आता है, इसके हेल्प से एक बार स्क्रब कर लीजिए तो आपका प्रेशर कुकर एकदम चमचमा उठेगा दोस्तों। ये टिप्स काफ़ी यूज़फुल है। आप इस तरीके से कढ़ाई को भी क्लीन कर सकते हो, आपकी कढ़ाई भी अच्छे से क्लीन हो जाएगी, प्रेशर कुकर क्लीन हो जाएगा, एल्यूमिनियम के जो भी बर्तन है आपके घर में वो आसानी से साफ़ हो जाएगा। बस एक बार नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए तो देखेंगे जितने भी दाग धब्बे हैं वो देखिए सारे हट चुके हैं प्रेशर कुकर से। एक बार बस मैं थोड़ा सा डिश जेल लेके इसको क्लीन कर लूँगी।
तो हो गया ना प्रेशर कुकर, देखिए एकदम क्लीन एकदम वाइट हो गया, पहले कितना ज़्यादा ब्लैक था। मेरी नेक्स्ट टिप है दोस्तों, अक्सर हमारे जो मिक्सी जार होते हैं उसमें या खाने की स्मेल आती है, येलो स्टेन उसमें है अगर वो प्लास्टिक का है तो इसके येलो स्टेन्स या स्मेल को कैसे आप भगाएं, तो थोड़ा सा इसमें आप लिक्विड डिश जेल डाल दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको लेना है यहाँ पे विनेगर, आप कम से कम चार से पाँच चम्मच विनेगर ले लीजिए।
और डिश जेल आपको लेना है। और थोड़ी सी क्वांटिटी में यहाँ पे मैं ले रही हूँ पानी, ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा ही आपको पानी डालना है यहाँ पे। बस आपको क्या करना है, एक बार आप इसे ग्राइंडर जार में चला लीजिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी देर चलाइए, मिनिमम दो से तीन सेकंड आपको यहाँ पे चलाना है। दो से तीन सेकंड चलाने के बाद जब आप इसे चला लेंगे अच्छे से तो जितनी भी इसकी महक है, स्मेल है, येलो स्टेन्स के इसमें दाग हैं, वो सारे हट जाएंगे और जो आपका ग्राइंडर जार है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। सोल्यूशन को दोस्तों आप किसी भी क्लीनिंग के लिए काम ला सकते हैं, अपने फ्रिज को क्लीन करने के लिए, अपने यूटेंसिल्स को क्लीन करने के लिए। तो बस इसके बाद आप इसे नॉर्मल पानी से वॉश करेंगे तो देखेंगे जो आपका ग्राइंडर जार है वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा और साफ़ हो जाएगा। तो आई होप दोस्तों आज की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको मेरी बहुत ही यूज़फुल लगी होंगी। अगर यूज़फुल लगी है तो एक लाइक करना, मुझे कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताना है कि कौन से वाले टिप्स आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।